प्रूदार नहुं पॉइंट टेक लिए रागर ना करें अपर ची तो आ साव सेल उद लागे के एक स्ट्रक्चरल स्टील ना सरियानी त्रीजिया दस मिलिमीटर लंबाई एक मीटर जे त्यानी लंबाई नी दीशा मां सो किलो न्यूटर्न येले सो गुणे दस्थी त्राण घात सरिया मां प्रतीबा लंबाई नो वधारो अने विकृती नी गणतरी करवानी ये स्ट्रक्चरल स्टील मांटे यंग मोडिले सापित दुई बे गुणिया दस्तनी अग्यार घात आपने धारे लिए के सरियो एक छिदे थी जक्डी ने राखेल छे बीजा छिदे सरियानी लंबाई नी दीशा मां एफ जिटलू बर लागू पाड़वा मां वेज़े शरिया पनु प्रतीबर एफ अपॉन ए बराबर पाई अपॉन इस आट स्क्वेर था है तमने आगर में की दू सो किलो न्यूटन की दाव होई इटले सो गुणिया दस्तनी तरंग घात करू पड़े पाई नी किम्मत खबर होई 3.4 अने त्री जिया 10 मिली मीटर की दू ये 10 मिली मीटर इटले 1 सेंटी मीटर इटले 10 रेज़ टू माइनस 2 मीटर इटले 10 रेज़ टू माइनस 2 मीटर नो वर्ग करवो पड़े ये जवाब आयो आपड़े तरंग पॉइंट अधार गुणिया दस्तनी 8 न्यूटन पर मिटर स्क्वेर था है यंग मोडिलर से ले खबर जाप करना है F अपॉन A छेदमा डिल्टा L अपॉन L डिल्टा L अपॉन L इडला हो लगाए F इंटू L छेदमा A इंटू डिल्टा L सेना बराबर यंग मोडिलर से ले लगाए मार डिल्टा L जो इता हो है तो डिल्टा L अहीं आई जाए अन्य यंग मोडिलर से नीचे आवे तो ले F इल अपॉन A इंटू यंग मोडिलर से ले खबर एफ एल सुधाय F इल छेदमा A इंटू यंग मोडिलर से ले खबर आज उत्र मुकवानू मार है क्या एक करो इले इनुए जवाब आवे इले लगभग एक पॉइंट छो थरू क्या वाए अन्य सो वड़े गुणी काड़ो सो वड़े एक पॉइंट छो छेदमा एक अजार आप पे लाजिये अन्य गुणियां सो करी नाखो ले बे मिंदा जता आ रहे तरलना यांत्रीक गुण धर्मो महा सरुवात्मा खास्तो अपने किदलाग गुन्दर्मों लेवा ना जे प्रवाही ने वायू इले तरल प्रवाही ने वायू इले तरल तो प्रवाही ने वायू उने किदलाग सामाने गुन्दर्मों नो अपने अब्यास करो जे प्रवाही ने वायू वही सके जे तुआ थी तेमने तरल केवा माँ आवे जे प्रवाहियो ने वायो वही सके जे इटले एमने तरल केवा माँ आवे जे मुर्भूत्रिते प्रवाहिवने वायो नो आ गुण्धर्म तेमने घंपदार्थी जुदा पाड़े कर गुण्धर्म वही सकवानो गुण्धर्म एमने घंपदार्थी जुदो पाड़े तरल आपड़ी आसपास बदेत चे प्रुथ्वीने हवानू आवरण चे अन तेनी बेत रत्याउं सपाटी पाणी वडे धंकाईली चे पाणी मात्र आपणाज माटे अस्तितो माटे जलूरी नथी पर तु दरेक सस्तन प्राणियोना बंदारणमा महद अउशे पाणी छे वनस्पती सहित बदास जीवो माँ थत्ती प्रक्री आओ तरलना माध्यम थी ठाई जे आम तरलना गुण धर्मों और वर्त्रूंक समझवानू अगत्यनू जे तरल गन पदा थी के वेड़ी ते जुदा पड़े जे प्रवाई होने वाई होमा कई निश्चित आका नदी होतो प्रवाई ने वाई होने कोई निश्चित आका नदी होतो जारे वायू तो जे पात्र मा भरो एले पात्र ना समगर कद ने भरी जिदे फैलाई जाए का पात्र मा है फैलाई जाए गन पदा नू कद प्रतीबर गन पदा नू कद प्रतीबर द्वारा बडली सकाए गन प्रवाही के वायू नू कद तेनी पर लागता प्रतिवर अथ्वा दबान पर अधरीचे ज्यारे आपने गन के प्रवाही पदा थो ना निश्चित कद नी वात करिये चे त्यारे तेनो हर्थ ते कद वातावर ना दबाने से तेम समझू वायोक अने गंद प्रवाही पदाथो वचन तफावत ए छे के गंद अने प्रवाही पदाथो मा बाहिय दबाना फेरफार ने लिदे था तो कद नो फेरफार गणो ओचो ओए छे अपर वीजी जी ते कहवाई के गंद प्रवाही पदाथो नी दबनियता वायोनी सर्खामनी मा गणी ओची नईवत कहवाई आकार प्रतिबर गंद पदाथनू कद अचर राकी ने तेनो आकार बडली सके छे तरलनो चावी रूप गुरुण दर्मए छे के तेओ आकार प्रतिबर ने गणो ओचो अवरुद दाखवे छे तेनो आकार खुबज नाना आकार प्रतिबर वड़े पण बदलाए छे तरलनो आकार प्रतिबर गंद पदाथो ना मुल्य करता लगभग दस लाख गणो नानू होई छे